ओके सो दोस्तों, आज के इस कलर में आप लोग को तीन से चार टाइप्स के कलर से रिलेटेड आप लोग को नॉलेज मिलने वाला है। जैसे कि कलर करेक्शन किस तरह से किया जाए, Colour Cutting किस तरह से किया जाए, कलर डिपॉजिट किस तरह से किया जाए और किसी एक अलग शेड पर हमें प्री लाइट किस तरह से करना है। तो सारा कुछ देखिए डिटेल में, लास्ट तक वीडियो देखिए ताकि आप लोग को पूरा डिटेल में समझ में आए। तो यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास प्री लाइटनर है और तीन टाइप्स के ट्यूब्स हैं। तो सारे कुछ आप लोग को डिटेल में पता चलेगा जब आप लोग लास्ट तक वीडियो पर बने रहोगे। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए। तो यहाँ पर हमारे पास तीन टाइप्स के ट्यूब है। तो एक है हमारे पास 7.35 जो कि मोहगनी गोल्डन ब्लॉन्ड है, जिसका मिक्सिंग रेशियो है one is to one in the half. और जो हमारे पास 12.7 है उसका mixing ratio one is to two है क्योंकि वो माजी लिफ्ट फैमिली का है। और दूसरा है हमारे पास जो वॉलेट कटर, उसका mixing ratio one is to one है। तो चलिए इन तीनों ट्यूब्स को हम मिक्स करेंगे, लेकिन उसके पहले आप लोग देख लीजिए प्रीलाइटनर। प्रीलाइटनर हमें कौन से हेयर्स पर करना है, चलिए पूरा डिटेल में देखेंगे। तो सबसे पहले मैं प्रीलाइटनर निकाल दे रहा हूँ और इसे हम लोग थर्टी वॉल्यूम में मिक्स करने वाले हैं। तो प्रीलाइटनर आप लोग कोई भी कंपनी का यूज़ कर सकते हो, आप लोग लॉरियल का यूज़ करिए, शॉर्सकॉफ का यूज़ करिए, स्ट्रिक्स का यूज़ कोई। तो इसमें हम लोग थर्टी वॉल्यूम यूज़ कर रहे हैं और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और आप लोग को जो मैं हेयर्स दिखाने वाला हूँ वो हेयर्स देख के आपको समझ में आएगा कि आप लोग को काफ़ी ज़्यादा हार्ड लगता है इस हेयर्स को प्रीलाइट करने में। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ रेड हेयर कलर की। जब हमारे हेयर्स पर रेड हेयर कलर है और हमारे क्लाइंट को कलर चेंज करना है तब आप लोग को इसे प्रीलाइट करने के बाद ही कलर चेंज कर सकते हो। लेकिन रेड हेयर पर प्रॉब्लम ये हो जाती है कि जल्दी प्रीलाइट होता नहीं है, बहुत ही हार्ड हो जाता है वर्क, और हम प्रीलाइट करने के चक्कर में बालों को कई बार ड्राई भी कर देते हैं। तो ड्राई और डैमेज हो जाने के बाद हेयर्स में कलर डिपॉजिट करना कोई मतलब नहीं निकलता। तो आज के इस वीडियो में इसी चीज़ को मैं आप लोग को पूरा डिटेल में दिखाऊंगा कि किस तरह से आप लोग को प्रीलाइटनिंग करना है और प्रीलाइट करने के बाद में हमें येलो टोन को कट करना है किस तरह से और किस तरह से हमारा कलर डिपॉजिट होगा, सारा कुछ आप लोग को डिटेल में देखने मिलेगा। तो दोस्तों पूरे वीडियो पर लास्ट तक बने रहना ताकि आप लोग को डिटेल में पूरा वीडियो एक एक टिप्स आप लोग को समझ में आए। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोग को बताता हूँ कि जो हमने प्रीलाइट मिक्स किया है, ये प्रीलाइटनर का हमारा मिक्सिंग रेशियो क्या है। तो इस प्रीलाइटनर का मिक्सिंग रेशियो है वन इस टू थ्री, यानी कि दोस्तों आप लोग का जो प्रीलाइटनर है वो काफ़ी पतला आप लोग को पेस्ट बनाना है और थर्टी वॉल्यूम यूज़ करना है फर्स्ट टाइम। उसके बाद हमें सेकेंड टाइम फिर से एप्लीकेशन करना है, लेकिन उसमें हम लोग कुछ मिक्स करने वाले हैं। क्या मिक्स करने हैं वो आप लोग को आगे देखने में समझ में आएगा। तो चलिए इसे हम लोग रखते हैं थर्टी फाइव मिनट्स के लिए। जी हाँ दोस्तों, थर्टी फाइव मिनट्स बाद इसे हम चेक करेंगे तो थर्टी फाइव मिनट्स हो चुके हैं कंप्लीट। और अब हम इसे देख रहे हैं तो ये देख सकते हो कि हमारा ये लेवल तक पहुंच चुका है। ये हमारा कम से कम सेवन लेवल तक है, बट आप लोग देखोगे इसमें अभी भी रेड वाले रिफ्लेक्शन, रेड वाले जो टोन है वो अभी भी मौजूद है। तो इतना रखने के बाद भी आप लोग देख सकते हो कि बालों में अभी तक रेडनेस पड़ा हुआ है। तो इसे हम लोग वापस से रिमूव करेंगे। तो इसके लिए हम लोग वापस क्या यूज़ करने वाले हैं, जी हाँ दोस्तों, इसमें हम लोग फिर से यूज़ करेंगे प्रीलाइटनर, बट यहाँ पर मिक्सिंग रेशो अलग होगा और यहाँ पर मैं कुछ अलग चीज़ मिक्स करने वाला हूँ जिससे कि हमारे हेयर्स ड्राई ना हो। जी हाँ दोस्तों, इसमें हम लोग क्या मिक्स करेंगे देखिए। तो चलिए हम ट्वेंटी वॉल्यूम से इस बार प्रीलाइटनर बनाएंगे क्योंकि इसमें हेयर्स में अभी भी रेड टोन बचे हुए हैं, तो इसे हमें पूरा अच्छे तरीके से रिमूव करना है। इसके लिए हम फिर से प्रीलाइटनर करेंगे और हमारा जो हेयर्स है वो ड्राई और फ्रिजनेस ना हो इसके लिए हम इसमें मिक्स करने वाले हैं सीरम। जी हाँ दोस्तों, हम इसमें सीरम मिक्स करेंगे। सीरम जैसे कि आप लोगों को पता है कि बालों को शाइन देता है और फ्रिजनेस और ड्राइनेस से दूर रखता है। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि सेकेंड टाइम हम लोग प्री लाइटनर करने जा रहे हैं हेयर्स को, तो उसमें आप लोग थोड़ा सा सीरम मिक्स कर लीजिए, कोई भी ब्रांड का आप लोग मिक्स कर सकते हो। और फिर उसके बाद आप लोग मिक्स करिए और बालों में अच्छी तरीके से अप्लाई करिए। आप लोग देखोगे कि सीरम से काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, आप लोग का हेयर से वो कभी ड्राई और डैमेज की तरफ नहीं जाएगा। तो आप लोग को उसी क्वान्टिटी में मिलाना है। यहाँ पर मिक्सिंग रेशो मैंने आप लोगों को बता दिया कि इस बार जो ट्वेंटी वॉल्यूम का मिक्सिंग रेशो होगा वो होगा वन इस टू टू। जी हाँ दोस्तों, इसे अच्छी तरीके से हमने पेस्ट बना लिया और बालों में लगा के इसे आप लोग को अब ज़्यादा नहीं पंद्रह से बीस मिनट के लिए रखना है। देन आप लोग देखोगे कि आप लोग का जो रेड टोन है वो पूरी तरीके से निकल जाएगा। और फिर उसके बाद हम लोग इसमें करने वाले हैं कलर डिपॉजिट। तो कलर डिपॉजिट करेंगे और जो येलो टोन है उसे भी कट करने के लिए हमें मिक्स करना होगा। क्या मिक्स करेंगे, किस तरह मिक्स करेंगे, कितना हम लोग इसका मिक्सिंग रेशो रखेंगे, सारा कुछ आप लोग को डिटेल में बताता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो कि रेड टोन हमारा पूरी तरीके से निकल चुका है। तो चलिए इसे हम वॉश करते हैं अच्छे तरीके से। और जब भी आप लोग येलो टोन या ऑरेंज टोन को वॉश करो तो आप लोग को यूज़ करना है पर्पल शैम्पू। जी हाँ दोस्तों, पर्पल शैम्पू आप लोग को इसलिए यूज़ करना है क्योंकि आप लोग का जो टोन है ये थोड़ा सा हमें कट हो जाए और हम जो कलर डिपॉजिट करें वो अच्छी तरीके से आ जाए। तो हम लोग इसमें यूज़ कर रहे हैं पर्पल शैम्पू। आप लोग कोई भी ब्रांड का पर्पल शैम्पू ले सकते हो और इसे अच्छी तरीके से आप लोग को पूरा बालों में लगाना है। और आप लोग को कम से कम प्रीलाइटनर वाले हेयर्स पर जब पर्पल शैम्पू करो तो आप लोग को पाँच मिनट के लिए बालों को छोड़ देना है। तो पूरा मल्सीफाई अच्छी तरीके से कर लीजिए और इसे हम लोग पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। और पाँच मिनट बाद आप लोग देखोगे कि इसमें हेयर्स में कितना ज़्यादा चेंजेस आ चुका है। तो ये देखिए, अब मैं आप लोग को दिखाता हूँ पर्पल शैम्पू यहीं पर रिमूव करके। तो आप लोग देखोगे कि बालों का जो रेड टोन था, जो ऑरेंज टोन था और जो येलो टोन था वो पूरी तरीके से पर्पल शैम्पू की वजह से कट हो चुका है। और अब हम इसे अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद देखिए ये फाइनल रिजल्ट आप लोग को ड्राई करके दिखा रहा हूँ। आप लोग को ऐसा पता भी नहीं चल रहा होगा कि ये पहले कभी रेड था और कितने अच्छी तरीके से, और हमारा हेयर्स बिल्कुल भी फ्रीजी नहीं हुआ है। आप लोग प्रीलाइटनिंग करते समय बहुत बार क्या करते हो, फोर्टी वॉल्यूम यूज़ कर लेते हो और आप लोग का जो मिक्सिंग रेशियो है वो ज़्यादा वन इस टू वन या वन इस टू टू रखते हो क्योंकि जल्दी प्रीलाइट हो जाए, लेकिन उससे हेयर ड्राई हो जाते हैं। तो हेयर ड्राई ना हो इसके लिए आप लोग देखिए दो टाइम अप्लीकेशन करिए और इस तरह से पूरा प्रोसीजर करिए और जिस तरह मैंने सीरम मिक्स किया उस तरह मिक्स करिए। तो चलिए हम डिपॉजिट करने वाले हैं सेवन पॉइंट थ्री फाइव जो कि मोहगनी गोल्डन ब्लॉन्ड है। तो इससे हम लोग का मिक्सिंग रेशियो होगा one is to one in the half. तो सबसे पहले चलिए इसे हम लोग निकाल लेते हैं। तो देखिए इसका ट्यूब देख सकते हो आप लोग किस तरह से है और पूरी तरीके से पैक है। तो इसे पहले हम लोग ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए आपको पता है कि इस ओपनर को हम अच्छी तरीके से उल्टा करके इसे अच्छी तरह घुमाएंगे तो हमारा ये ट्यूब ओपन हो जाएगा। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। देन निकालने के बाद अब इसमें आप लोग को मिक्स करना है। क्या मिक्स करेंगे? जी हाँ दोस्तों, इसमें हम लोग इसके बाद मिक्स करने वाले हैं वॉयलेट। वॉयलेट जो कि है येलो कटर। आप लोग अगर कलर व्हील के बारे में पता हो तो आप लोग को पता है कि रेड टोन को कट करने के लिए ग्रीन यूज़ करते हैं और उसी तरह अगर हमें येलो टोन को कट करना है तो हम लोग वॉलेट यूज़ कर सकते हैं और ऑरेंज टोन को कट करना है तो ब्लू यूज़ करते हैं। तो इन सब चीज़ों को आप लोग को पता रहना चाहिए कलर व्हील के बारे में। अगर कलर व्हील के बारे में आप लोग को नहीं पता तो जाइए आप लोग मेरे चैनल में जाकर देख सकते हो, वहाँ पर कलर व्हील के बारे में भी काफ़ी ज़्यादा वीडियो नॉलेज डिटेल में है। तो चलिए हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करते हैं और इसमें हम थर्ड कलर मिक्स करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, हम इसमें थर्ड वाला ट्यूब जो मिक्स करने वाले हैं 12.7, जो कि मैट वेरी लाइट ब्राउन है। और ये हम इसलिए मिक्स करेंगे क्योंकि जैसे कि आप लोग को पता है कि हमारा जो मैट कलर है, मैट वो ग्रीन कलर में आता है, जो कि हमारे हेयर्स में अगर कोई भी रेड टोन है उसे कट कर देगा, अगर थोड़ा भी बहुत कुछ भी बचा हुआ है। तो चलिए इसे भी हम लोग थोड़ा उसी हिसाब में मिक्स करेंगे। और इसका मिक्सिंग रेशियो आप लोग को पता है वन इस टू टू। तो जब भी आप लोग अगर सिंगल हेयर्स पर करोगे तो इसका mixing ratio one is to two होगा। बट यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हम येलो टोन को ऑरेंज टोन को कट करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो आप लोग को इसे थोड़ा ही लेना है। और अब हम इसे करेंगे अच्छी तरीके से मिक्स। आप लोग देखिए इसमें मैंने ट्वेंटी वॉल्यूम मिक्स किया है और ट्वेंटी वॉल्यूम आप लोग को यहाँ पर mixing ratio one is to one रखना है, क्योंकि जब भी आप लोग कलर डिपॉजिट करो तो आप लोग का जो पेस्ट है वो थोड़ा सा हार्ड होना चाहिए। हार्ड यानी कि थोड़ा सा ज़्यादा मोटा आप लोग का प्रोडक्ट बनना चाहिए, ज़्यादा पतला आप लोग डेवलपर डाल के एकदम पतला पेस्ट नहीं बनाना है। तो चलिए हम इसे करते हैं डिपॉजिट। तो देख सकते हो कि मैं किस तरह से इसे डिपॉजिट कर रहा हूँ। पहले हमने फॉइल पे नीचे लगा लिया ताकि हमारा जो पैची हेयर्स ना आए और पूरा प्रॉपर तरीके से हमारे हेयर्स में लग सके। तो इसे आप लोग को प्रॉपर तरीके से पूरा डिपॉजिट कर लेना है और आप लोग को इसे ज़्यादा टाइम के लिए नहीं रखना है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग को इसे चेक करना है और मैं आप लोग के सामने ही इसे आप लोग देखो कि मैं कलर लगाते लगाते ये हमारा कलर डिपॉजिट बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाएगा। हम इसमें सिर्फ पाँच से दस मिनट के लिए वेट करेंगे और आप लोग देखो कि कलर बहुत ही बेहतरीन सा आ जाएगा। तो चलिए आप लोग देख सकते हो, ये देखिए पूरा अच्छी तरीके से चेंज हो चुका है और हमारा जो येलो टोन है वो भी पूरी तरीके से कटिंग हो चुकी है। तो आप लोग को येलो टोन को कट करने के लिए वॉलेट कलर कटर ज़रूर यूज़ करें। तो देख सकते हो कि हमारा ये पूरा हेयर्स अच्छी तरीके से जो रेड था वो रेड तो पूरा कट गया और येलो भी हमारा पूरी तरीके से कटिंग हो चुका है। और अब हम इसे करेंगे वॉश, और वॉश करने के बाद मैं आप लोग को इसका फाइनल रिजल्ट दिखाता हूँ कि कितना अमेजिंग सा रिजल्ट आया है। तो चलिए इसे सबसे पहले अच्छी तरीके से आप लोग को इसे शैम्पू और कंडीशनर करना है। शैम्पू कंडीशनर आप लोग कलर हेयर्स पर कर सकते हो, लॉरेल का कलर प्रोटेक्शन शैम्पू और कंडीशनर। तो इसे अच्छे तरीके से शैम्पू कंडीशनर करने के बाद में मैं आप लोग को इसे ड्राई करके इसका फाइनल रिजल्ट दिखाऊंगा आप लोग को, और आप लोग को पता चलेगा कि कितना अमेजिंग सा रिजल्ट आया है। और हमारे हेयर्स देखो कि उसी तरह हेल्दी है, बिल्कुल भी ड्राई और डैमेज आप लोग को नहीं दिखेगा। तो अब हम इसे शैम्पू कंडीशनर पूरा कंप्लीट हो चुका है और आप लोग देख सकते हो यहाँ पर कि हमारा जो हेयर्स है वो प्रॉपर किस तरह से दिख रहा है। अब हम इसे ड्राई करके और आप लोग के सामने सीधा फाइनल रिजल्ट दिखाते हैं कि फाइनल रिजल्ट हमें किस तरह से मिला है। तो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग सा रिजल्ट आया है, आप लोग देख सकते हो। आप लोग को कैसा लगा ये कलर्स कमेंट्स करके जरूर बताना। और देख सकते हो हेयर्स रेड थे, बट रेड के बाद हमने इसे प्रीलाइट किया, प्रीलाइट के बाद फिर कलर डिपॉजिट किया और हेयर देख सकते हो कि हमारे उसी तरह हेल्दी दिख रहे हैं और बिल्कुल भी हमारे हेयर ड्राई नहीं हुए। तो इसी तरह प्रोसीजर करिए। प्रीलाइटनिंग चाहे आपको दो से तीन बार करना हो, बट आप लोग को प्रीलाइटनिंग का जो मिक्सिंग रेशियो है वो हमेशा पतला पेस्ट ही रखना है और आप लोग को ज़्यादा वॉल्यूम वाला यूज़ नहीं करना है। First time thirty volume use किए तो सेकेंड टाइम ट्वेंटी ही यूज़ करना है। चलिए इसी तरह आप लोग के लिए नए नए वीडियोज़ आते रहेंगे। आप लोग को कैसा कलर लगा कमेंट्स करके जरूर बताना और हाँ, मेरे Instagram पर फॉलो जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।